हेलो फ्रेंड्स, आज की वीडियो में हम Day Book की बात कर लेंगे। जैसे कि आप सभी जानते हैं, अगर आप कहीं भी एज एन accountant काम करने जाएंगे और आप एक जूनियर लेवल पे हैं या फिर आपको कुछ भी टाइम के लिए अगर Day Book संभालने के लिए दे दिया जाए तो आपको कैसे करना है, आपको किस तरह से Day Book क्या होती है, कैसे ट्रांजेक्शन लिखते हैं, कैसे ब्रॉड डाउन होता है, कैसे कैरी फॉरवर्ड करते हैं, तो यही सब आज की वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं। तो देख लीजिए, Day Book जिस भी पीरियड का होगा वो पीरियड लिख दें। और हमें पता है कि पर डे हमें ट्रांजेक्शन लिखनी होती है, तो सबसे पहले आपको क्या करना है, स्टार्टिंग में डेट डाल देनी है। डेट डालने के बाद आपको बैलेंस कैरी फॉरवर्ड करना है जो भी लास्ट डे का होगा, ठीक है। तो इसके लिए आप यहाँ पे balance B D B slash में डी करके लिखेंगे, जिसका मतलब होता है ब्रॉड डाउन, ठीक है। तो लास्ट डे का हम बैलेंस देख लेंगे कितना है, तो उसके लिए हम यहाँ प्रीवियस बैलेंस देखने के लिए हम पीछे देख लेते हैं, जितना बैलेंस होगा हम यहाँ पे नोट डाउन कर देंगे। जैसे मान लीजिए हमारा कैरी फॉरवर्ड बैलेंस हमारा लास्ट है चौदह हज़ार three nine two, fourteen thousand three hundred ninety two, तो वो हम यहाँ पे नोट कर लेते हैं, ठीक है। ये हमारा ब्रॉड डाउन हो गया, जो कि लास्ट डे हमारा कैश, हमारे कैश इन हैंड था, ये वो कैश है, ठीक है, ये हमने नोट कर लिया। अब मान लीजिए किसी भी पार्टी से हमारे पास रिसीट आई है फाइव थाउजेंड की, तो आप उसका नाम लिख के यहाँ पे फाइव थाउजेंड कैश लिख देंगे। इसके बाद आप जानते हैं किसी को भी अगर हमने पेमेंट करी है तो रिसीट साइड हमारी उस साइड आएगी और पेमेंट साइड हमारी इस साइड आएगी। तो देख लीजिए, जैसे मान लीजिए राम एक एम्प्लॉई है, उसने एडवांस लिए हैं टू थाउजेंड, तो हमने यहाँ पे राम ब्रैकेट में एडवांस करके टू थाउजेंड लिख दिया है। इसके बाद मान लीजिए कोई भी है जिससे कि आपकी कंपनी में पेट्रोल के खर्चे होते हैं, आपकी स्कूटी होगी, कार होगा, इस टाइप से कुछ भी हो सकता है, या फिर फैक्ट्री होगी तो वहाँ पे भी पेट्रोल का यूज़ होता है, तो किसी भी टाइप का हो सकता है। तो यहाँ पे पेट्रोल के लिए आपने फाइव हंड्रेड दे दिए, तो आपने इस साइड लिख दिया। और हम जानते हैं कि पूरे दिन में जितना भी हमारा कैश आया है और कैश गया है, उन सबका हमें क्लोजिंग बैलेंस करना होता है, तो क्लोजिंग बैलेंस हमारा बैलेंस सी डी बन जाता है। तो इसके लिए आपको बैलेंस सी डी लिखना है और जितन जो भी फिगर आपकी आएगी उसको यहाँ पे नेक्स्ट डे कैरी फॉरवर्ड करना है। तो ये हमारे Day Book का पर डे का जो ट्रांजेक्शन का रिकॉर्ड्स है वो हो गया। चलो अब बात कर लेते हैं कुछ और एक्सपेंसेस हम यहाँ पे लिख लेते हैं। जैसे मान लीजिए कोई आदित्य है, आदित्य ने हमारे यहाँ पे Stationery का सामान लाना था, उसको हमने उसको कुछ कैश दे दिया, तो वन थाउजेंड हमने कैश दिया है। अब क्या होता है कि हमने वन थाउजेंड कैश तो दे दिया है, लेकिन उसका बिल जो हमारे पास आया है वो नाइन फोर्टी का आया है, ठीक है। तो इस केस में जो हमारा आदित्य होगा वो हमें रिफ़ंड करेगा सिक्सटी रुपीज़ का। तो हम यहाँ पे यहाँ पे लिखेंगे आदित्य रिफ़ंड सिक्सटी रुपीज़, ठीक है। और हम यहाँ पे ब्रैकेट में लिख देंगे जितने का भी हमारा एक्सपेंस हुआ है, जितने का भी हमारा बिल है। तो आप देख सकते हैं ठीक से।
तो देख लीजिए यहाँ पे, और आपको मैं बता देती हूँ, जब आप यहाँ पे बैलेंसिंग फिगर करेंगे तो आपको ब्रैकेट वाला अमाउंट नहीं लेना है। यहाँ पर आपको, क्योंकि हमने इसका जो रिफ़ंड है वो ऑलरेडी उस साइड लिख दिया है, तो हमारा जो बैलेंस करेंगे तो वो ऑलरेडी ऐड होकर इसमें आ जाएगा, ठीक है। जो टोटल अमाउंट होगा हम इसको ऐड करके उसमें इंक्लूड कर चुके हैं। तो आपको ब्रैकेट वाले अमाउंट पे ध्यान नहीं देना है, वो सिर्फ लिखने के लिए है, लेकिन आपको एक्चुअल अमाउंट जो हमने दिया है वो ही यहाँ पे फिगर लेनी होगी। इसमें काफ़ी कन्फ्यूज़न हो जाती है अगर आप फर्स्ट टाइम कहीं पे भी Day Book संभाल रहे हैं या फिर आप आपको हैंडओवर दिया गया है किसी भी पर्पज़ से या किसी भी उस Company में, या छोटे लेवल पे भी हो सकता है, बड़े लेवल पे भी हो सकता है। तो चीज़ें समझने वाली यहाँ पर यही है कि आपको इस वीडियो के ज़रिए मैं बताना चाहती हूँ कि Day Book अगर आप संभालने जा रहे हैं तो इस वीडियो को एक बार ज़रूर देख लें, ताकि आपको आइडिया हो जाए कि Day Book संभालने के लिए हमें किन किन चीज़ों का ध्यान रखना होता है। तो देख लीजिए, जैसे हमारा वहाँ पे बैलेंस सीडी था, अब हम नेक्स्ट डे कैरी फॉरवर्ड करेंगे तो हमारा ये बैलेंस पीडी बन जाएगा। और लास्ट डे जो था, नेक्स्ट डे हमारा नेक्स्ट डे जो भी नेक्स्ट डेट होगी आपकी वो यहाँ पे आप लिख सकते हैं। जैसे यहाँ पे फर्स्ट सितंबर है, हमने यहाँ नोट कर दिया है। तो इस तरह से फिर नेक्स्ट डे कैरी फॉरवर्ड करके हम ट्रांजेक्शन स्टार्ट कर देंगे। तो आज के वीडियो में इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।
ऐसे ही वीडियो के लिए हमारा चैनल सब्सक्राइब कर लीजिए और काफ़ी सारी वीडियोस मैंने ऑलरेडी बनाई हुई है जिसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूँगी। और अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें।